नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको मालूम है कि मैंने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है, जिसमें मैं बिल्कुल बेसिक से लेके, एकदम बेसिक से लेके और एडवांस ASTROLOGY तक आपको कुछ ना कुछ पढ़ाता रहूंगा। और इसको अगर आप कंटिन्यूसली आप पढ़ लेंगे तो आपको एक अच्छा एस्ट्रोलॉजर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। ये ये चीज की गारंटी तो दी दी जा सकती है, लेकिन फिर भी कहा जा सकता है कि एक अच्छा एस्ट्रोलॉजर बनने से आप कोई नहीं रोक पाएगा। आप एक अच्छे एस्ट्रोलॉजर बनेंगे अगर आप शुरू से लेके और अंत तक ये सारी videos देखते हैं तो। तो अभी तीन वीडियो तो हो चुकी हैं, चौथी वीडियो है आज ये। तो आज इसके अंदर मैं राशियों के बारे में बताना स्टार्ट करूंगा कि राशि क्या है, किस प्रकार की होती हैं, राशियों के कितने प्रकार होते हैं, राशियों का क्या स्वभाव होता है, वो सब चीजें आपको बताना स्टार्ट करेंगे। तो ज्यादा समय ना वेस्ट करते हुए हम लोग चलते हैं प्रेजेंटेशन पे अपने, ताकि जहां राशियां मैं आपको बता सकूं। स्क्रीन शेयर कर लेता हूं मैं, आपको देखने में बहुत आसानी रहेगी प्रेजेंटेशन। राशियों के प्रकार, मतलब राशियां क्या हैं, क्या होती हैं राशियां, उनके कितने प्रकार हैं, उनका क्या स्वभाव है, इस चैप्टर में यह बताया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिए। कोई ऐसी चीज नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है जो समझ में आने में दिक्कत हो। जो बिल्कुल नए सीख रहे हैं, जो लोग बिल्कुल नया सीख रहे हैं, उन सब साथियों से, उन सब बच्चों से मेरा कहना है कि आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। बहुत सिंपल चीज है, आप सिंपल वे में समझना शुरू कीजिए कि राशियां क्या हैं, उनके स्वभाव क्या हैं और कितने प्रकार की राशियां होती हैं। तो इसके लिए सबसे पहली चीज तो हम आपको ये बताएंगे, देखिए ऐसा होता है कि ज्योतिष जो है वो बेसिकली आपके बेस्ड है, वो दृष्टा के ऊपर बेस्ड है। दृष्टा का क्या मतलब है? दृष्टा का मतलब ये है कि हम धरती पे खड़े हुए हैं और धरती हमारी घूम रही है। तो सूर्य पूरब से निकल रहा है, पश्चिम की ओर डूब रहा है। तो हम देख रहे हैं कि यार सूरज घूम रहा है, सूरज पूरब से पश्चिम की ओर जा रहा है, जबकि सूरज नहीं घूम रहा है। बेसिकली सूरज कांस्टेंट है, हमारी धरती घूम रही है, जिसकी वजह से अलग अलग इंग्लैंड में कभी सुबह हो जाती है, कनाडा में कभी सुबह होती है, इंडिया में कभी सुबह होती है। तो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे सुबह होती है, डिफरेंट डिफरेंट टाइम पे सनसेट होता है। इसका रीजन यही है कि पृथ्वी घूमती है अपनी धुरी पे, चौबीस घंटे में एक चक्कर लगाती है। तो इसलिए हमको सूर्य घूमता हुआ दिखाई पड़ता है कि सूर्य पूरब से उगा है, पश्चिम में डूबा है, तो हम कहते हैं कि सूर्य जो है वो घूम रहा है। सूर्य घूमता नहीं है, लेकिन ज्योतिष के लिए हमने यही माना है कि सूर्य घूम रहा है, क्योंकि हमने अपने आप को कांस्टेंट मान लिया है, हमने अपने आप को स्थिर मान लिया है और सूर्य को हम मानते हैं कि वो घूम रहा है। तो कुल मिला के हमने ज्योतिष में जो ग्रह अभी तक पीछे हमने जिक्र किए, उसमें सूर्य भी को भी हम एक ग्रह के रूप में ही मानेंगे, जबकि सूर्य ग्रह नहीं है, पृथ्वी ग्रह है, बट फिर भी सूर्य को हम एक ग्रह के रूप में मानेंगे, क्योंकि हम ये मान के चल रहे हैं कि एज ए दृष्टा, एज ए व्यूअर, हम लोग ये सोच रहे हैं, अज्यूम कर रहे हैं कि सूर्य घूम रहा है और धरती कांस्टेंट है। वो तो पूरी ज्योतिष इसी बात पर डिसाइडेड है कि धरती को कांस्टेंट माना गया है और सूर्य को घूमता हुआ माना गया है, सूर्य को ग्रह माना गया है। तो इस तरीके से हमारे ग्रह आते हैं, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, और साथ में दो छाया ग्रह होते हैं, राहु, केतु। टोटल मिला के नौ ग्रह होते हैं, जिनके बारे में मैंने पीछे आपको बताया भी था। कुछ इंटरनल प्लैनेट्स होते हैं, कुछ एक्सटर्नल प्लैनेट्स होते हैं, वो आपको पीछे की videos में मैं बता चुका हूँ। अगर आपने ना जानते हो, ना देखा हो, तो कृपया उन videos को देख लीजिए, उससे आपको बहुत आसानी रहेगी। अब होता यह है कि राशियां क्या है। देखिए राशियां, अब आपने कोई भी आपका अंतरिक्ष है, अब वो अंतरिक्ष है तो उसको वहां पर कहीं आपको जाना है, जैसे सपोज कीजिए आप जाना चाहते हैं इंग्लैंड जाना चाहते हैं या रशिया जाना चाहते हैं, तो आप उससे कहेंगे कि भाई आप यहाँ से फ्लाइट लीजिए, जोहान्सबर्ग जाइए, जोहान्सबर्ग से दूसरी फ्लाइट पकड़िए इंग्लैंड जाइए, या यहाँ से फ्लाइट लीजिए आप इस्तानबुल जाइए, इस्तानबुल से फ्लाइट लीजिए आप उधर जाइए, या इवन बहुत छोटी चीज है तो चलो विदेश की चीज हो गई जो कि लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड पर निर्भर करती है। बहुत छोटा सा अगर आपसे ही कोई रास्ता पूछता है कि भाई मैं दिल्ली में आप रहते हैं और वो आपसे पूछता है कि भाई दिल्ली में मुझको सरोजिनी नगर जाना है या दिल्ली में मुझको कनॉट प्लेस जाना है तो मैं कैसे जाऊं, तो आप उसको बताते हैं कि भाई आप यहाँ से सीधे जाइए, सीधे जाने के बाद राइट टर्न आएगा, राइट टर्न के बाद एक लेफ्ट टर्न आएगा, उस लेफ्ट टर्न से लेफ्ट ले लीजिए और करीब पांच किलोमीटर चलने के बाद दो रेड लाइट आएगी और रेड लाइट से राइट ले लीजिए तो आपका सरोजिनी नगर आ जाएगा। तो ये तरीका है एड्रेस बताने का। तो ये एड्रेस बताने का तरीका बहुत सिंपल होता है, हमारे लिए बहुत सिंपल है। हम जहां रह रहे हैं वहां से हमसे कोई एड्रेस पूछे तो हम बताने के लिए हमारे लिए सिंपल है, क्योंकि इमेज हमारे दिमाग में होती है कि यहाँ से सीधा जाना है, वहां से राइट जाना है, फिर वहां से लेफ्ट जाना है, दो बत्तियां छोड़नी है, तीसरी बत्ती से राइट लेना है, वो सब चीजें हमारे दिमाग में होती है। लेकिन अब जो आकाश है, पूरा पूरा अंतरिक्ष है, ये पूरा जो आकाश है, इसका क्या, इसमें कैसे हम कोई चीज बात करें कि कोई चीज कहाँ है या कहाँ नहीं है। तो इसको भी हमने पूरे बारह भागों में डिवाइड कर दिया है। इस पूरे संपूर्ण ब्रह्मांड को हमने बारह भागों में डिवाइड कर दिया है। ये बारह भाग कहीं से भी गिन लीजिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह। तो कुल मिला के पूरे ब्रह्मांड को हमने बारह भागों में डिवाइड किया हुआ है। ये एक सोलर पट्टी है जिसे कह सकते हैं, जो कि आठ डिग्री ऊपर और आठ डिग्री नीचे रहती है। सोलर पट्टी है, सोलर बैंड है, और ये इसी के बीच में सारे ग्रह घूमते हैं। मतलब इन्हीं सोलर पट्टियों के बीच में सारे ग्रह घूमते हैं।
आपको ये मालूम ही है कि सूर्य के चारों ओर सब ग्रह घूमते हैं, तो यहाँ सूर्य बना हुआ है और सारे ग्रह इसी उसमें घूमते हैं ऑर्बिट के अंदर। किसी का ऑर्बिट कोई होता है, किसी का कोई ऑर्बिट होता है, लेकिन ऐसा नहीं, आपको देखने में लग रहा है कि ये डिस्टेंस बहुत छोटी सी है, एक ग्रह यहाँ जा रहा है, दूसरा ग्रह यहाँ जा रहा है, तीसरा ग्रह यहाँ जा रहा है, तो टकरा जाएगा, ऐसा नहीं है। करोड़ों मील की डिस्टेंसेस वगैरह होती हैं ये बीच में, देखने में ऐसी लगती हैं, या आपको डायग्राम के रूप में शो किया गया है। तो ये बताया गया है कि पूरे ब्रह्मांड को हमने बारह भागों में डिवाइड किया है, उनको राशियां बोलते हैं। जो बारह भागों में डिवाइड किया है उनको राशियां बोलते हैं, हर भाव को राशि बोलते हैं। जैसे एक भाव को हम मेष राशि बोलते हैं, दूसरे भाव को हम वृष राशि बोलते हैं, तीसरे भाव को हम मिथुन राशि बोलते हैं, चौथे भाव को हम कर्क राशि बोलते हैं, पांचवें भाव को हम सिंह राशि बोलते हैं, छठे भाव को हम कन्या राशि बोलते हैं, सता भाग जो है उसको बोलते हैं, सातवें भाग को हम लोग बोलते हैं तुला राशि, आठवां भाग जो होता है ब्रह्मांड का उसको बोलते हैं वृश्चिक राशि, जो नवा भाग होता है उसका ब्रह्मांड का उसको बोलते हैं हम धनु राशि, जो दसवां भाग होता है वो मकर, ग्यारहवां भाग जो होता है वो कुंभ, और बारहवां भाग जो होता है वो होता है मीन। तो इस तरीके से बारह भाग है, मेष से लेके मीन तक बारह भागों में डिवाइड किया हुआ है पूरे ब्रह्मांड। तो हम कह सकते हैं, अब जैसे कोई यहाँ ग्रह घूम रहा है, सपोज कीजिए ये पृथ्वी घूम रही है, या ये पृथ्वी ना होके ये जो मैंने दिखाया है ये मंगल ग्रह है, सपोज कीजिए ये सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। तो अभी मंगल कहाँ है? मंगल अगर आप देखें तो वो तुला राशि के पास में है, ये तुला राशि है, इसके पास में है। तो हम कह सकते हैं कि मंगल अभी तुला राशि में है। जैसे हम लोग कहते हैं ना, हम लोग बातें करते हैं ASTROLOGY के अंदर, भाई आजकल मंगल जो है वो तुला में चल रहा है, आजकल शनि जो है वो कुंभ में आने वाला है, आजकल इसका गोचर बृहस्पति का गोचर अप्रैल में जाके वो मेष राशि में आ जाएगा, अभी मीन राशि में गोचर चल रहा है बृहस्पति का, अभी बृहस्पति मीन राशि में है। तो वो यही चक्करबाजी है और कोई नहीं है इसके अलावा, यही ब्रह्मांड है पूरा घूम रहा है, इस तरीके से ग्रह घूम रहे हैं, डिफरेंट ग्रह चारों तरफ घूम रहे हैं। तो जो ग्रह जिस राशि के पास होता है हम कहते हैं वो ग्रह उस राशि में है। अब सूर्य है, जैसे सूर्य को भी हम ये मानते हैं कि ये घूम रहा है, तो सूर्य धनु राशि के पास है, तो हम कहते हैं सूर्य धनु राशि में। तो कहने का मतलब यह है कि पूरे ब्रह्मांड को बारह भागों में डिवाइड किया, हर भाग को राशि बोला जाता है, और जो ग्रह जिस भाग के समीप होता है उसको बोला जाता है कि वो ग्रह फला फला राशि के अंदर विराजमान है। अब राशि को और थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं कि क्या राशि, थोड़ा और समझे कि भाग तो हमने कर दिए, लेकिन वो भाग करे कैसे, मतलब कैसे हम लोग डिसाइड करें कि ये भाग है, बारह भागों में डिसाइड किया है। तो उसके लिए भी एक तरीका इसके अंदर बताया गया है कि किस तरह से बारह भागों में डिवाइड करते हैं।
ये देखिए, ये बारह राशियाँ हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह, यानी टोटल ब्रह्मांड के बारह भाग किए गए। तो राशियाँ जो हैं बेसिकली एक तारों का समूह है। मतलब आप ये कह सकते हैं जो तारे हैं हमारे, ये एक भाग है, ये इस भाग में बहुत सारे तारे आ गए, ये समूह है। फिर ये दूसरा भाग है, दूसरे भाग में बहुत सारे तारे आ गए, फिर तीसरा भाग है, उसमें बहुत सारे तारे आ गए। तो ब्रह्मांड को हमने इमेजिनरी रूप से बारह भागों में डिवाइड कर रखा है और बारह भागों में डिवाइड किया हुआ है कि वहाँ पे जो तारे हैं उनके ग्रुप से डिवाइड कर दिया कि ये ग्रुप जो है पूरा ये मेष राशि का है, ये ग्रुप जो है पूरा वृष राशि का है, ये ग्रुप पूरा मिथुन राशि का है, ये ग्रुप पूरा धनु राशि का है। इस तरीके से हमने बारह भागों में डिवाइड किया हुआ है, जैसे पहले आपको दिखाया है। अब ये बारह भाग जो हैं, एक राशि तीस डिग्री की होती है, ये दिखाया हमने यहाँ पे तीस डिग्री, यानी तीस डिग्री। अगर तीस डिग्री इसको लें तो ये बारह राशियाँ हैं, तो बारह राशियाँ को तीस से मल्टीप्लाई करें तो आता है तीन सौ साठ डिग्री, यानी पूरा ब्रह्मांड को हमने माना है कि वो तीन सौ साठ डिग्री का है। अब बारह राशियों में डिवाइड किया उसको, बारह भागों में डिवाइड किया तो एक भाग तीस डिग्री का हो गया, तो हम कहते हैं कि एक राशि तीस डिग्री की है। और जो ग्रह सूर्य के और चारों ओर घूमते हुए या जो ग्रह घूमते हुए जिस राशि के पास होता है उसको हम कहते हैं कि वो उस राशि के अंदर है। जैसे सपोज कीजिए कि ये है, ये जो चिन्ह बना हुआ ये शनि ग्रह का है। शनि ग्रह किस राशि के पास है? शनि ग्रह इस राशि के पास है। मान लीजिए कि ये राशि हमारी मेष राशि है तो हम कहेंगे शनि मेष राशि में। मान लीजिए कि ये राशि कुंभ राशि है तो हम कहेंगे शनि कुंभ राशि में। तो वो स्टार्ट होता है, वो देख सकते हैं, जैसे आपको लास्ट स्लाइड में दिखाया था, वो आप पीछे जाके भी देख सकते हैं। ये दिखा रखा है आपको कि मेष, वृष, मिथुन, कर्क, ये सिंह, सब राशियाँ आपको दिखाई गई हैं। तो कहने का मतलब यह है कि राशि और कुछ नहीं, ब्रह्मांड के बारह पार्ट्स हैं और हर राशि में बहुत तारों के समूह होते हैं और तीस डिग्री की एक राशि हमारी होती है। ये मोटा मोटा हम लोगों को ध्यान रखना है कि एक राशि तीस डिग्री की होती है, क्योंकि पूरा ब्रह्मांड तीन सौ साठ डिग्री का होता है, तो एक राशि तीस डिग्री की बनती है और बारह राशियाँ टोटल हमारी होती है, जिनके नाम पीछे हम लोगों ने दिखाए हैं कि मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, तुला, इस तरीके से इन राशियों के नाम होते हैं, जो राशियों के नाम आपको याद करने होंगे। इनको याद कर लेंगे तो आपको बहुत इजी हो जाएगा। इसके बाद एक चीज आती है लगन। लगन बड़ा इंपॉर्टेंट चीज रोल प्ले करता है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये बहुत स्टार्टिंग पॉइंट्स हैं, अब बहुत ध्यान से इन्हें आप सुनिए, जरा सी भी परेशानी आपको नहीं आएगी आगे जाके। जब मैं आपको आगे डिटेल में पढ़ाऊँगा आपको बिल्कुल परेशानी नहीं आएगी।
क्या होता है, कुंडली क्या है? जैसे कुंडली मैंने पीछे आपको एक बार दिखाया था कि कुंडली आ, में बारह भाग होते हैं, उसको हमने बारह भावों में डिवाइड कर रखा था। तो कुंडली वही है। कुंडली बेसिकली क्या है कि जिस समय बच्चा पैदा होता है उस समय आसमान का एक नक्शा होता है। उस समय आसमान का एक नक्शा है, जो आसमान हमारा है, जो ब्रह्मांड हमारा है, उसका एक नक्शा है कुंडली के समय। और उस नक्शे के हिसाब से यह दिखाया गया है कि कौन सा ग्रह किस राशि में है, वो कुंडली है। कौन सा ग्रह, हमने कहा कि पूरे ब्रह्मांड को बारह राशियों में डिवाइड किया है, और कौन सा ग्रह किस राशि में है, ये पूरा डायग्राम जो बच्चे के जन्म के समय होता है वो हम कहते हैं कि ये ग्रह इस राशि में है, तो ये बच्चे की कुंडली। बच्चे की कुंडली वही होती है और कुछ नहीं होता। ये एक डायग्राम है जो स्काई डायग्राम है, जो बच्चे के जन्म के समय होता है कि कौन सा ग्रह किस राशि में है, अवेलेबल है। अब लगन क्या चीज है? लगन भी एक तरह से राशि होती है, ऐसा कुछ नहीं है कि लगन कोई स्पेशल चीज है, लेकिन लगन हम लोग बोलते हैं, मतलब मैं इसलिए आपको ये दो तीन चीजें शुरू में पढ़ा रहा हूँ, हालांकि बाद में पढ़ानी चाहिए थी, लेकिन शुरू में पढ़ाने का मकसद इनको ये है कि आपको बाद में जब पढ़ाऊं तो मैं आपको बिल्कुल अजनबी सा ना लगे कि ये लगन क्या है या कुंडली क्या है, ऐसा करके अजीब सा ना लगे बिल्कुल। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि लगन क्या है। अब जिस समय बच्चा पैदा होता है तो आप देखिए आपकी चार दिशाएं होती हैं, ये दिशाएं हैं आपकी, ईस्ट है, नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है और वेस्ट है, आपकी चार दिशाएं हैं। अब नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, आप ये देखिए कि जिस समय बच्चा पैदा हुआ, जिस समय बच्चा पैदा हुआ उस समय ईस्ट में, उस समय ईस्ट में कौन सी राशि उदित हो रही थी, कौन सी राशि दिखाई पड़ रही थी पूर्व के अंदर, उस समय ईस्ट में कौन सी दिशाई राशि दिखाई दे रही थी। बारह राशियां हैं, उनके नाम मैंने पीछे बताया आपको, मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सारे सिंह लेके पूरा बताया, कन्या, तुला। तो उन बारह राशियों में से कौन सी राशि पूर्व में दिखाई पड़ रही थी जिस समय बच्चा पैदा हो रहा? तो जिस समय बच्चा पैदा हुआ उस वक्त कौन सी राशि दिखाई पड़ रही थी। जैसे इस केस में क्या है, ये जातक है जो 25 अक्टूबर 1989 को पैदा हुआ, गाजियाबाद में पैदा हुआ, और इसका टाइम था सुबह के चार बज के छप्पन मिनट। तो सुबह के चार बज के छप्पन मिनट में जो राशि ईस्ट साइड में दिखाई पड़ी हमको, वो दिखाई पड़ी कन्या। पहचानेंगे कैसे कौन सी राशि है, वो आगे डायग्राम हमने दिए हुए हैं कि कौन सी राशि कन्या होती है, उसका क्या डायग्राम होता है, सिंह राशि क्या डायग्राम होता है, तो वो सारे डायग्राम्स हमने आगे दिए हुए हैं।
लेकिन आपको यह ध्यान रखना है, ये पंचांग के थ्रू मालूम चल जाता है आपको, जो पंडित जियों के पास पंचांग होते हैं उनसे सबसे मालूम चल जाता है कि जिस समय बच्चा पैदा हुआ है उस समय कौन सा लगन है, यानी कौन सी राशि पूर्व दिशा में उदित हो रही है। उस समय पे साढ़े चार बजे बच्चा पैदा हुआ, साढ़े चार बजे कौन सी राशि पूर्व दिशा में, साढ़े आठ बजे बच्चा पैदा हुआ, साढ़े आठ बजे कौन सी राशि पूर्व दिशा में, तो वही राशि लगन कहलाती है। तो लगन कुछ और नहीं है, लगन वही है, लेकिन लगन उस राशि को कहते हैं जो राशि पूर्व दिशा में उदित हो रही होती है जब जातक जन्म लेता है। इसके बाद हम लोग चलते हैं कि लगन क्या है, लगन की क्या इंपॉर्टेंस है। जैसे मैंने आपको बता दिया लगन, इसमें कौन, किसको हम लगन बोलते हैं। देखिए लगन बहुत इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, पूरी लाइफ के अंदर रोल प्ले करता है। आगे जब हम लोग एडवांस ASTROLOGY पढ़ेंगे या थोड़ा और डीप में जाएंगे ASTROLOGY के, तब हमें लगन का काफी कुछ रोल मालूम चलेगा। लगन जो है वो हमारा पूरा लाइफ का ऑब्जेक्टिव दिखाता है। वो दिखाता है कि आपकी लाइफ का ऑब्जेक्टिव क्या है। देखिए हर कोई इंसान जब पैदा होता है तो कोई ना कोई एजेंडा लेके तो आता ही है। ऐसा तो नहीं कि हम लोग बिना किसी एजेंडा के पृथ्वी पे आ गए हैं, हमारा कोई एजेंडा नहीं है या भगवान ने हमको हमें एजेंडा नहीं बना के दिया है। जैसे कंपनी की बड़ी बड़ी कंपनीज की मीटिंग होती है, बोर्ड मीटिंग्स होती हैं, उनका एजेंडा बनता है मीटिंग में डिस्कस करने के लिए। ऐसी हम लोगों का भी एजेंडा होता है। जब हम लोगों को पैदा किया गया तो हम लोगों का भी कोई एजेंडा के देके भेजा गया कि भाई तुम्हारा ये एजेंडा है, तुम ये काम करना है नीचे जाके मृत्यु लोक पे। तो वो एजेंडा क्या है, लाइफ ऑब्जेक्टिव क्या है, और आपकी नेचर कैसी है, ट्रेट्स ऑफ नेटिव कैसे है, मतलब आप किस तरह के इंसान हैं, किस तरह की प्रकृति है आपकी, किस तरह का स्वभाव आपका है, ये सब चीजें आपको लगन बताएगा। ये हर लगन के हिसाब से क्या क्या स्वभाव और क्या क्या ट्रेट्स हैं आपका आगे आने वाला है, वो आपकी जो नेक्स्ट वीडियोस में आप देखेंगे तो आपको सब चीज क्लियर हो जाएंगी। अभी मोटा मोटा समझिए कि पूरे ब्रह्मांड को बारह भागों में डिवाइड किया। एक भाग एक राशि कहलाता है, एक राशि तीस डिग्री के बराबर होती है। राशियों के नाम मैंने इसमें दे दिए हैं। लगन जो पूर्व जन्म पूर्व दिशा में राशि उदित होती है बच्चे के जन्म के समय, वो लगन कहलाती है। तो यहाँ आज यहाँ तक रखते हैं, इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण, नमस्कार। इससे पहले मैं एक घोषणा करना चाहूंगा कि हम लोगों की एडवांस ASTROLOGY क्लास स्टार्ट हो रही है सात जनवरी से। जो ज्वाइन करना चाहते हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क करके ज्वाइन कर सकते हैं। उसके अलावा हमारी कुंडली प्रैक्टिस की क्लास भी चलती है हर संडे को, तो जो ज्वाइन करना चाहते हैं उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। यही मैं अपना बता के समाप्त करना चाहता हूँ। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण।